जय श्री श्याम बच्चों, कैसे हैं सब? तो चलिए आज बात करने वाला हूं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर, खास करके बच्चों स्ट्रेटजी बताने जा रहा हूं मैं वीक स्टूडेंट या जो नॉन Maths बैकग्राउंड के बच्चे हैं तो उनकी स्ट्रेटजी कैसे होनी चाहिए, किस तरीके से स्टार्ट करना चाहिए अपनी CA Foundation maths stat और LR को। ठीक है, तो एक एक चीज आपने डिटेल में समझना है और उसको फॉलो भी करना है, और पसंद आए तो ज्यादातर बच्चों तक उसको शेयर भी करना है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों अगर मैं बात करूं कमजोर बच्चों की, Maths में जो कमजोर हैं या नॉन Maths बैकग्राउंड के बच्चे हैं जिनके क्लास इलेवन ट्वेल्थ में Maths नहीं था, उन्होंने किस तरीके से स्टार्ट करना है। आप लोग स्टार्ट करें किससे, स्टैटिस्टिक्स पोर्शन से। ठीक है, मैं यहाँ पे लिख रहा हूं स्टैटिस्टिक्स। अब स्टैटिस्टिक्स में भी कुछ पर्टिकुलर चैप्टर आप लोगों ने उठाना है बच्चों। पर्टिकुलर चैप्टर बोले तो सबसे पहले मेरे बच्चों इसमें आप लोगों ने करना है क्या, measure of central tendency and dispersion. ठीक है, इस चैप्टर को सबसे पहले उठाओ। ठीक है, बहुत ही इजी चैप्टर है, फॉर्मूला बेस्ड चैप्टर है ये। फॉर्मूला लिख लिख के प्रैक्टिस करो, देखो अपने आप सारे क्वेश्चन इसके निकाल लोगे। बहुत ही आसान चैप्टर है इसका। अगर मैं वेटेज की बात करूं तो सीधा सीधा अगर मैं देखूं तो छह से लेकर दस नंबर के बीच में यहाँ पे देखने को मिल सकता है। ठीक है, उसके बाद आते हैं बच्चों नेक्स्ट चैप्टर, कौन सा सर? बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये, कोरिलेशन एंड रिग्रेशन। ठीक है, इसके अंदर बच्चों क्या करना है आपने, ये भी टोटली फॉर्मूला बेस्ड है, फॉर्मूले लिख लिख के प्रैक्टिस करने, इसके रिगार्डिंग क्वेश्चंस आपने करने हैं। ठीक है, उसके बाद आप उठा लो और एक चैप्टर इंडेक्स नंबर, ये ज्यादातर थ्योरी बेस्ड है ये चैप्टर, है ना, इंडेक्स नंबर उठाना है। और उसके बाद बच्चों एक आखिरी चैप्टर उठा लो, स्टैटिस्टिकल डिस्क्रिप्शन ऑफ डेटा। ठीक है, ये चार चैप्टर बस करने आपने स्टैटिस्टिक्स में, आपका बेड़ा पार हो जाएगा। बट एक चीज विशेष करके ध्यान रखना है, क्या ये ध्यान रखना है कि जब आपका एक एक चैप्टर कंप्लीट होता जाएगा, जैसे मान लो कि आपने कंप्लीट कर लिया measure of central tendency and dispersion, इसका चैप्टर वाइज टेस्ट दो। ठीक है, उसी तरीके से कोरिलेशन रिग्रेशन जब कंप्लीट हो जाएगा इसका चैप्टर वाइज टेस्ट देना है, इंडेक्स नंबर का फिर इसका टेस्ट देना है, स्टैटिस्टिकल डिस्क्रिप्शन ऑफ डेटा इसका भी टेस्ट देना है। ये दो चैप्टर टोटली अगर मैं बोलूं तो थ्योरी क्वेश्चन यहां से दोनों चैप्टर को मिलाकर चौदह से सोलह नंबर की देखने को मिलती है, कई बार इससे ज्यादा भी आती है। ठीक है, ऊपर के दो चैप्टर हैं ये प्रैक्टिकली बेस्ड हैं, फॉर्मूला बेस्ड हैं, तो फॉर्मूले अच्छे से लिख लिख के प्रैक्टिस करो, तब तक करते रहो जब तक दिमाग के अंदर बिल्कुल सेट नहीं बैठ जाता है। ठीक है, आराम से ये आप निकाल लोगे स्टैटिस्टिक्स का पोर्शन। अगर आप ये चैप्टर करके जाते हैं बच्चों, ये चार चैप्टर, तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं थर्टी टू थर्टी फाइव मार्क्स आपके कहीं नहीं गए।
ठीक है, टोटल वेटेज आपको पता ही है 40 मार्क्स का होता है, तो 30 से 35 इन चार चैप्टर्स को करने के बाद आपके आराम से आ जाएंगे। जब स्टैटिस्टिक्स खत्म हो जाता है बच्चों, आप लोग एक काम करिए, उसके बाद उठा लो आप लोग लॉजिकल रीजनिंग। क्या उठाना है आपने सर? लॉजिकल रीजनिंग। बहुत इजी कंसेप्ट होते हैं इसके। लॉजिकल रीजनिंग आप उठा लो और लॉजिकल रीजनिंग से आप क्या करना है, तैयारी करनी है उसी हिसाब से। जैसे आपका सबसे पहले इसके अंदर मान लो कि बच्चों नंबर सिस्टम ये कंप्लीट करो, इजी है ये काफी। फिर उसके बाद आप कर लो डायरेक्शन टेस्ट, ठीक है, ये भी आपका आराम से हो जाएगा। आफ्टर that बच्चों आप लोग आ जाओ ब्लड रिलेशन, ठीक है, हाँ कुछ जनरल कंसेप्ट है बस वो याद रखो, अपने आप सारे क्वेश्चन होते जाएंगे, ठीक है। सीटिंग अरेंजमेंट, यूट्यूब में ये सारी वीडियोस मेरी पड़ी है, इनके ऊपर आराम से देखो, एक एक चीज मैंने डिटेल में बताई रखी है, टेक्निक्स बता रखे हैं, वो फॉलो करो, आप आराम से क्लियर कर जाओगे। ये आपका टोटल अगर मैं बात करूं तो ये सीधा सीधा 20 मार्क्स का आपको देखने को मिलता है। तो बच्चों अगर इसको आप प्रैक्टिस कर लेते हैं, इसका भी ऐसे ही करना है, एक चैप्टर कंप्लीट करो उसका टेस्ट, फिर कंप्लीट टेस्ट, फिर ये कंप्लीट, फिर टेस्ट, फिर ये कंप्लीट, ये फिर टेस्ट आपने देना है, ठीक है, ये चीज आपने ध्यान रखना है। तो यहाँ से अगर मैं बात करूं बच्चों, अगर आप करके जाते हैं तो 14 से 16 नंबर ना आपके आसानी से आ सकते हैं, इतना ईजी होता है, ठीक है। बाकी देखो जिनके पास परफेक्ट प्रैक्टिस बुक है वो तो उसके सारे क्वेश्चन कर लो, तो आईसीआई मॉडल करने की भी जरूरत नहीं है। बट जिनके पास नहीं है तो आईसीआई मॉडल के जो एक्सरसाइज क्वेश्चंस है वो करें, मॉक टेस्ट पेपर जो गिवन है वो आप प्रैक्टिस जरूर करें बच्चों, ठीक है। वहां से क्योंकि पिछले 2-3 अटेम्प्ट में ये देखा गया कि लॉजिकल रीजनिंग कुछ क्वेश्चन, सारे नहीं, कुछ क्वेश्चंस थोड़े मुश्किल से दिए जा रहे हैं, ठीक है, जैसे कि सिटिंग अरेंजमेंट के ऊपर, ब्लड रिलेशन के ऊपर, तो आप कर सकते हैं, ठीक है। और जिनके पास पीपी बुक है वो तो उसे बिंदास फॉलो करें, ठीक है। तो यहाँ से देखो आपके आराम से 14 से 16 मार्क्स आपके आ सकते हैं, ठीक है। ये मैं उन बच्चों के लिए बोल रहा हूं जो बच्चे काफी कमजोर हैं, ठीक है, या जो नॉन मैथ्स बैकग्राउंड के। अब आ जाओ बच्चों मैथ्स के अंदर। तो मैथ्स के अंदर आपका जो टोटल इसका मैं वेटेज की बात करूं तो 40 का है, ठीक है। अब इसके अंदर सिर्फ दो चैप्टर कर लो सर, एक टाइम वैल्यू ऑफ मनी कर लो कंप्लीट, और एक बच्चों आप लोग कर लो क्या, ratio proportion indices and log, बस ये दो कर लो। अगर ये दो चैप्टर आप कर जाते हैं ना तो आपका लगा लो कम से कम मैं कह रहा हूं 12 8 20, मतलब 18 से 20 मार्क्स आपके कहीं नहीं गए, ठीक है, इन दो चैप्टर से, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि आपका अगर इन चैप्टर को करके भी अगर मैं मिनिमम बोलूं तो अगर मैं 30 40 50 60 70 80 के आसपास देखो ऑटोमेटिकली आपके बन रहा है। अगर मैं चलो मोटा मोटी बोलूं 72 80 मार्क्स आपके फिर भी आराम से आ सकते हैं।